हेलो एवरिवन आज हम बनाएंगे पोई के पात्रा जैसे हम पत्तरवेली बनाते हैं गुच्राती पात्रा जो बनाते हैं सूर्थी पात्रा जो बहुत फीमस है उसी तरह से हम पोई के भी पात्रा बनाएंगे जैसे उसमें मसाला लगाके फिर फोल्ड करके हम बाफने रखते असी तरह से और यह मैंने सारे बड़े बड़े और थोड़े से छोटे कोई के पत्ते ले ले लिए हैं अच्छे से दोलिया है क्योंकि यह मैंने अपने धर पे ही लगाए है प्लांट और यह चीजी देखने में भी बहुत खुशी देखी हैं और खाने के लिए भी बहुत पा जाने वाला अरटा तयार करनेंगे मसाला कि इसके लिए मैने बेसन लिया है चार चम्मजक मिंद चावल का अर्टा付 एक जम्मज झवाल का यह का अर्टा वो भूा है बेसन मिंद स्चाइब का और पे ज्लवरelnें हल्दि अज्वा इंद हेल्डे जीरा पावड़र थिल यह मैंने लिया है मिर्ची और अद्रक का पेस्ट दही दही की जगा पे हम लिम्बू यूज कर सकते हैं पर ऐसी चीजों में अच्छा लगता है दही लाल मिर्च नमक चुटकी बर हींग ओईल थोड़ा सा और गूड क्यूंकि हम गुजरादी लोग जो खट्टा डालते हैं तो इसमें थोड़ा सा मीठां भी एड़ करते हैं क्यूंकि छीनी ही थोड़ी सी इतनी हल्दी नहीं मानी जाती तो हम नॉर्मली गूड यूज करते हैं और यह इसमें गुड़ ज्यादा अच्छा लगता है इससे रेसिपी बहुत रीचू बनती है इसे लगता है अब ट्राइ करेंगे तो आपको पता चलेगा मीठा मीठा पर यह चीज थोड़ी अलग होती है अच्छी लगती है यह मैंने थोड़ा सा बड़ा पत्ता ले लिया है उस पे हम पत्ता रख दिया है उसका जो डीचा है वह उल्टी तरफ रखा है उसी तरह से दूसरा ले लेंगे और वह सीधा रखेंगे वापस से एक उल्टा इसी तरह से हम तीन चार लगा सकते हैं बहुत ज्यादा लेंगे तो भी फोल्ड जो करेंगे वह खुल जाएगा तो इसके मिलिए जाओ पांच पत्ते तक है आटा इतना पत्ला नहीं करना है थोड़ा सा थीक ताकि यह छिपके रहे सारे पन्ने फोल्ड कर देंगे फोल्ड करने वाली जीका पी थोड़ा से ज्यादा लगा देंगे तो वह फुले गा नहीं और उल्टा रखेंगे वह उसी तरह से ह एक पैन में पानी ले लेंगे उपर स्टैन लगा की एक प्लेट रख लेंगे और सारे पती जो है वो एक एक करके रख देंगे बाफ ने के लिए यह हम फ्राई भी कर सकते हैं पर अब मॉइल की हुआ ज़्यादा अच्छा लगता है हल्दी लगता है अगर तलके काना होता तो हम पकोड़े ही बढ़ा लेते हैं 15 मिनित तक हम उसको पकाएंगे यह देखे हमारा रेड़ी है आत्रा पोई का पाट्रा तो आटा बचा था वो मैंने उपर वापस लगा देया था ताकि वो स्टिक भी रहें और मेरा आटा जो है वो पूरा यूज ह जाए उपर कवर भी हो जाए थोड़ा से थंडा होने के बाद हम उसकी पीसिस काट लेंगे थोड़ा संबाल के क्योंकि छोटे से प्रते है तो इसको अलग अलगना हो जाए अलग भी होंगी तो भी वो टेस्टी लगेगा थोड़ा दिखने में अच्छा लगेगा तो हम सं अमरे में नहीं शेक अधाल नहीं शीक गरुते है में इसनों शीक यहाच फ्राय व्यूशिवाँ करते हैं वैसी सारी पात्रमे नहीं है और क्ले अर्यूने दाली आ है इसन वात पर गढ़ता दो जाए उसक्री सफीद्या के लिगता। तोड़ा सा क्रिस्पी अगर पसें हो जी थोड़ा सा जो किनारी है उस प्राउम होने दे पार्चात मिनीटे पका के निकाल लेंगे मिर्ची मिम्बू के साथ बहुत अच्छा लगता है अब जरूर शाएगा